आज हम संग्रहालय या म्यूजियम के बारे पर चर्चा करेंगे। म्यूजियम क्या होता है, आपने कॉलेज, अपने स्कूल या यूनिवर्सिटीज़ पर देखे होंगे। बायोलॉजी लैब पर कुछ एनिमल या प्लांट जार पर रखे होते हैं, प्रैक्टिकल के समय उनको दिखाया जाता है। ये म्यूजियम कहलाया करते हैं। तो यहाँ पर हमने लिखा है कि म्यूजियम वह भवन है, मतलब यह एक ऐसा स्थान है जिसमें पादपों व जंतुओं के प्रिजर्व्ड स्पेसिमेन, मतलब परिरक्षित नमूनों को अध्ययन हेतु संरक्षित किया जाता है। मतलब कुछ जंतु और पौधे होते हैं, उनको अध्ययन के लिए हम प्रिजर्व्ड कर लेते हैं और फिर किसी जार में भर करके उसका अवलोकन करते हैं, उसके बारे में कुछ जानकारियां प्राप्त करते हैं। तो वह पूरी रचना जो कांच के बोतल में या कांच के जार पर बंद होती है और उसका उपयोग हम अपने अध्ययन में करते हैं, वह म्यूजियम कहलाया करता है। नेक्स्ट पॉइंट है, म्यूजियम में जीवों के परिरक्षण मतलब प्रिजर्वेशन, संग्रह व प्रदर्शनी की यथोचित व्यवस्था की जाती है। मतलब उसका परिरक्षण कैसे करना है, उसका संग्रह कैसे करना है और कैसे उसको दिखाना है ताकि उसके सारे पार्ट क्लियर तरीके से देखने वाले के समझ में आए, तो ये पूरी व्यवस्था की जाती है। अच्छा, ये म्यूजियम छोटे, मध्यम और बड़े तीन प्रकार के होते हैं। तो छोटे म्यूजियम कहाँ पर होंगे? स्कूल में, कॉलेज में ये छोटे म्यूजियम होते हैं। छोटे-छोटे बोतलों पर, जार पर, कंटेनर पर इनको रखा जाता है। मध्यम म्यूजियम जो होते हैं, मीडियम साइज के, वो यूनिवर्सिटीज़ में होते हैं, विश्वविद्यालयों में होते हैं। और बड़े-बड़े म्यूजियम बड़े शहरों में या कुछ सरकारी या गैर सरकारी संस्थाएं हैं, वहाँ पर बड़े म्यूजियम होते हैं। एक बड़ा म्यूजियम है जिसका नाम फेमस है काफ़ी, बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी, इसको याद रखना, बी एन एच एस मतलब बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी। यह एक बड़ा म्यूजियम है, एक बड़ा संग्रहालय है। ये म्यूजियम में फॉलोइंग टाइप के स्पेसिमेन हो सकते हैं। मतलब म्यूजियम में इस इस प्रकार के स्पेसिमेन या नमूने हो सकते हैं। पहला यहाँ पर लिखा हमने कि जार में या कंटेनर में फार्मेलिन, ये क्या है? ये एक परिरक्षक है। आपने देखा होगा बोतलों में जो लिक्विड भरा रहा करता है, जिसकी वजह से जंतु या पौधे सड़ते नहीं हैं। तो जार में फार्मलिन जैसे परिरक्षक या प्रिजर्वेटिव में जंतु स्पेसिमेन पूरा पूरा जंतु या उनके कोई पार्ट को, अंग को, या फिर पादपों के मांसल भाग को हम संरक्षित किया करते हैं। तो यहाँ पर जो फार्मलिन शब्द आया हुआ है, फार्मलिन क्या है? Formalin 40% solution of formaldehyde होता है, इसको याद रखना इंपॉर्टेंट है। फार्मलिन क्या है? 40% सॉल्यूशन ऑफ फॉर्मेल्डिहाइड, मतलब फॉर्मेल्डिहाइड का ये 40% सॉल्यूशन होता है। और क्या हो सकते हैं? जंतुओं के कंकाल, मतलब जंतुओं के स्केलेटन, ये भी म्यूजियम में रखे जाते हैं। फिर फॉसिल्स भी हम रख सकते हैं। फॉसिल्स किसके हो सकते हैं? एनिमल के या प्लांट के। तो इससे ये आइडिया लग जाता है कि पिछले जंतु या पौधे कैसे थे और आज के कैसे हैं, तो इनमें तुलना हो जाया करती है। बॉक्स में कीट रख देते हैं, छोटे छोटे कीट हैं उनको बॉक्स में रख देते हैं, इंसेक्ट्स इन बॉक्स, तो ये भी म्यूजियम कहलाया करता है। जंतुओं के अंडे, घोंसले या फिर पंख, मतलब एग्स, नेस्ट्स या फेदर्स, इनका भी म्यूजियम बनाया जाता है कि ये किस एनिमल का एग है, किसका नेस्ट है या किसका ये फेदर्स हैं, तो ये भी म्यूजियम के अंतर्गत ही आता है। और क्या है? मॉडल एंड चार्ट, मॉडल पर या चार्ट पर हम म्यूजियम बना करके दिखा सकते हैं, तो ये भी म्यूजियम के अंतर्गत आता है। कुछ जंतु उत्पाद होते हैं, एनिमल प्रोडक्ट, ये एनिमल प्रोडक्ट भी म्यूजियम के रूप में रखे जाते हैं। लाख है, रेशम है, मोती है, हाथी दांत आदि, ये सब म्यूजियम के रूप में रखे जाते हैं। इसके बाद ये दो खास पॉइंट हैं यहाँ पर। एक जूलॉजिकल पार्क, जिसे हम जू कहते हैं, नेक्स्ट वीडियो पर हम जूलॉजिकल पार्क के बारे पर बताएंगे। तो एक जूलॉजिकल पार्क या जिसे जू कहते हैं या जूलॉजिकल गार्डन भी कहते हैं इसको, और म्यूजियम में अंतर क्या होता है? तो ये दोनों में मेन अंतर यह है कि जू में या जूलॉजिकल पार्क में जीवित जीव होते हैं, मतलब जीवित जीव जंतु रखे जाते हैं, लेकिन म्यूजियम में मृत जीव होते हैं। तो ये खास अंतर है यहाँ पर। म्यूजियम में जो भी होंगे वो मृत जीव होंगे और जूलॉजिकल पार्क या जू पर जीवित जीव जंतु होते हैं। दूसरा पॉइंट है कि मृत जंतुओं को उपचारित करके, मतलब जैसे उसमें कुछ केमिकल लगा करके उनमें कॉटन या अन्य पदार्थ भरकर, जैसे मान लीजिए कबूतर है, कबूतर को हमको दिखाना है कि हाँ ये म्यूजियम है, तो उसको पूरा पूरा उसमें कोई लिक्विड ना डाला जाए, ऐसे ड्राई कंडीशन में उसको दिखाना है, तो मृत जंतुओं को उपचारित करके उनमें कॉटन या अन्य पदार्थ भरकर उन्हें जीवित जंतुओं के रूप में प्रदर्शित करना, मतलब हैं तो वो मृत, लेकिन उनको कुछ केमिकल के द्वारा उपचारित करके उनको ऐसा दिखाई दे कि हाँ ये जीवित हैं। तो ये जो विधि होती है इसको हम टैक्सीडर्मी के नाम से जानते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये आज का वीडियो म्यूजियम या संग्रहालय के बारे पर था। इसमें खास पॉइंट हैं जो आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ये यहाँ से। Thank you for watching.